हरिओम दर्शकों, बहुत बहुत स्वागत है आपका हमारे खास कार्यक्रम saptahik rashifal में। 20 दिसंबर से 26 दिसंबर 2021 तक का समय किस राशि के लिए कैसा रहने वाला है, इसकी चर्चा इस वीडियो के माध्यम से की जा रही है। जो जातक या जातिकाएं हमारे साथ पहली बार जुड़ रही हैं उनके लिए विशेष सूचना, यहाँ जो कुछ भी आपको बताया जा रहा है मात्र चंद्रदेव के गोचर पर आधारित है, केवल और केवल यह किसी के जीवन में घटित हो सकता है और हो सकता है किसी के जीवन में घटित ना हो, क्योंकि व्यक्ति के जीवन में घटित होने वाली घटनाएं उसकी अपनी निजी कुंडली में मौजूद ग्रह योग और चल रही दशाओं, अंतर्दशाओं के साथ साथ वार्षिक कुंडली के योगों पर और उसके अपने स्वाभाविक कर्मों पर आधारित होती हैं। इसलिए इसे अंतिम सत्य के रूप में लेना आपकी अपनी सूझबूझ और अपने विवेक पर निर्भर करता है। चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले बात करते हैं मेष लग्न मेष राशि। सप्ताह की जो शुरुआत हो रही है वह हिम्मत और पराक्रम के साथ हो रही है। मेहनत करते हुए नजर आएंगे, भागदौड़ अधिक करेंगे, घर से बाहर रहेंगे, ट्रैवलिंग होने के योग बनेंगे और सप्ताह के मध्य में घर पर लौटेंगे, आराम करेंगे और खास तौर पर घर के सुखों को लेने का प्रयास करेंगे। भूमि, प्रॉपर्टी, मकान, वाहन का सुख बढ़ सकता है। प्रियजनों के साथ संबंध अच्छे होते हुए नजर आएंगे। माता पक्ष के साथ आपका व्यवहार जितना अच्छा होगा सप्ताह का मध्य है उतना ही अच्छा होगा। सप्ताह के अंत की अगर हम बात करें तो ज्ञान बढ़ेगा, बुद्धि बढ़ेगी, आपके विवेक मतलब विवेक जागृत होगा। खासतौर पर केंद्र त्रिकोण का राजयोग बनेगा, जिसके चलते सफलताएं, बड़ी भारी सफलताएं मिलने का योग बनेगा यदि आप अपने ज्ञान का प्रयोग करते हैं। वृषभ लगन वृषभ राशि, सप्ताह की जो शुरुआत हो रही है वह धन में वृद्धि के साथ हो रही है। कैसे भी करके अपनी बचत, बैंक बैलेंस को बढ़ाने का प्रयास करेंगे, कुटुंब में वृद्धि होगी और वाणी आपकी अच्छी होगी, मनपसंद भोजन खाने का भी योग बनेगा। सप्ताह के मध्य में घूमने फिरने का योग बनेगा, ट्रैवलिंग करने का योग बनेगा, छोटे भाई बहनों का सुख बढ़ेगा, आस पड़ोस का सुख बढ़ेगा, कार्य क्षेत्र पर सहकर्मी और अन्य कर्मचारियों का भी साथ मिलेगा। भागदौड़ करेंगे, मेहनत करेंगे, यात्रा करेंगे, सफलताएं हासिल करेंगे। सप्ताह के अंत में घर पर लौटकर आराम करेंगे और अपने घर के सुखों को लेने का प्रयास करेंगे। अपने संबंध अपनी माता के साथ, अपने प्रियजनों के साथ अपना व्यवहार अच्छा रखने का प्रयास करना है। आपका सप्ताह का अंत भी अच्छा होगा। मिथुन लगन मिथुन राशि, सप्ताह की जो शुरुआत हो रही है वह अपने ऊपर ही ध्यान केंद्रित के साथ हो रही है, यानी कि अपने ऊपर ध्यान लगाएंगे और अपनी इमेजिनेशन ज़्यादा मजबूत होते हुए देखेंगे। डिसीजन लेते समय थोड़ा सा आपको सतर्क रहने की आवश्यकता है क्योंकि इमेजिनेशन ज़्यादा होगी। सप्ताह के मध्य में बचत बढ़ने का योग, धन बढ़ने का योग, कुटुंब में वृद्धि के योग और वाणी के अंदर एक आकर्षण होने का योग ज़्यादा दिखाई देगा। कुटुंबियों के बीच में रहकर अपना समय व्यतीत करने का योग बनेगा और सप्ताह के अंत में ट्रैवलिंग होने के योग बनेंगे। भागदौड़ अधिक होगी, मेहनत अधिक होगी, अपने धन को अपने मतलब जो आपके छोटे भाई बहन हैं या फिर सहकर्मी कर्मचारी हैं या फिर पड़ोस है, अड़ोस पड़ोस है, उन पर खर्च करने का भी योग बनेगा। कर्क लगन कर्क राशि, सप्ताह की जो शुरुआत हो रही है वह खर्च के साथ हो रही है। स्वास्थ्य में थोड़ा सा प्रतिकूल प्रभाव देखने को मिल सकता है। अपने स्वास्थ्य का ध्यान रखें फिजिकली, मेंटली और इमोशनल लेवल पर। सप्ताह के मध्य में जो झंझट स्वास्थ्य से संबंधित हो रहे थे उनसे मुक्ति मिलेगी। आपका स्वास्थ्य बढ़िया होगा, अच्छा होगा, स्वास्थ्य में सुधार महसूस करेंगे और सफलताएं हासिल करेंगे। हर काम में सफलता मिलेगी। सप्ताह के अंत में धन, कुटुंब, वाणी, भोजन, कुछ विद्या ग्रहण करना, इस पर आपका ध्यान ज्यादा फोकस रहेगा। सिंह लग्न सिंह राशि के जो जातक हैं, इनकी सप्ताह की जो शुरुआत हो रही है वह इनकम में वृद्धि के साथ हो रही है और इनकम भी विदेश से हो सकती है, बाहरी क्षेत्रों से हो सकती है, मतलब विदेशों से आपको आय के सोर्सेज बनेंगे, जन्म स्थान से दूर से इनकम के सोर्सेज बनेंगे, बाहरी क्षेत्रों से लाभ होने का योग बनेगा, <clears throat> बाहरी क्षेत्रों से लाभ होने का योग बनेगा। और सप्ताह का जो अंत है, और माफी चाहूंगा, सप्ताह का जो मध्य है, इसमें खर्च की अधिकता होगी। पहले तो इनकम होगी, उसके बाद सप्ताह के मध्य में आप खर्च करेंगे और खर्च ऐसा होगा जिसके चलते आपको थोड़ा सुकून मिलेगा कि जो ये खर्च किया है वह जायज खर्च है, ये खर्च करना जरूरी था। विपरीत नामक राजयोग का भी निर्माण होगा जिसके चलते विषम तिथियां देखने के बाद सफलता मिलने का योग बनेगा। और सप्ताह के अंत में आपको अपना ध्यान रखना है, अपने स्वास्थ्य का ध्यान रखना है। आप अपने ऊपर ध्यान केंद्रित करेंगे, लेकिन कहीं ना कहीं स्वास्थ्य को लेकर थोड़ी बहुत परेशानियां हो सकती हैं। आपका मन अपने से ही हटने का होगा, यानी कि आपका कॉन्फिडेंस थोड़ा सा लैक हो सकता है, इसका ध्यान रखना है। नई प्लानिंग, नई ऊर्जा के साथ आगे बढ़ने का प्रोग्राम भी बनाएंगे, लेकिन कहीं ना कहीं एक छोटा सा कॉन्फिडेंस लेवल थोड़ा सा डाउन होता हुआ नजर आएगा। कन्या लग्न कन्या राशि के जो जातक हैं, सप्ताह की जो शुरुआत हो रही है वह बेहतरीन है। कैसे? कैरियर में विशेष उन्नति का योग बनेगा, मान सम्मान प्राप्ति के योग बनेंगे, रोजगार व्यवसाय बढ़ने का योग बनेगा, लाभ होगा कैरियर से। जो कर्म करेंगे, जो मेहनत करेंगे, उसमें आपको सफलता मिलेगी। सप्ताह के मध्य में इनकम में वृद्धि का योग बनेगा, धन की आवत ज्यादा होगी, यानी कि धन बहुत ज्यादा आएगा। धन संबंधी कोई परेशानियां वह दूर होंगी, मित्रों का लाभ होगा, बड़े भाई बहनों का सहयोग प्राप्त होगा और कहीं ना कहीं किसी प्रकार की मनोकामना और सिद्धि, मनोकामनाओं की सिद्धि का योग बनेगा। सप्ताह के अंत में जो आपने इनकम की है वो आप खर्च करने पे ध्यान लगाएंगे। अब इनकम आ गई तो खर्च भी होगा, तो सप्ताह के अंत में आप खर्च ज्यादा करेंगे, खर्चों पर नियंत्रण बनाए रखना है तो ये अच्छा होगा। तुला लगन तुला राशि के जो जातक हैं, सप्ताह की जो शुरुआत हो रही है वह बड़ी बेहतरीन है।
मेरे हिसाब से तुला लगन वालों के लिए यह सप्ताह बड़ा गोल्डन साबित होने वाला है, क्योंकि यहाँ पर जो चंद्रमा की मूवमेंट है बहुत ही अच्छी है। पहले तो सप्ताह की शुरुआत में भाग्य जबरदस्त तरीके से साथ देगा, धर्म क्रम में विशेष रुचि होगी और कुछ धार्मिक आध्यात्मिक कार्य करते हुए नजर आएंगे। बड़े बुजुर्गों का आशीर्वाद सानिध्य प्राप्त करेंगे, गुरु के धाम पर जा सकते हैं और कोई स्पिरिचुअल यात्रा भी करते हुए नजर आएंगे। लंबी दूरी की यात्राएं भी घटित हो सकती हैं। सप्ताह के मध्य में सारा का सारा ध्यान आपके कैरियर पे लगा रहेगा आपका, और आप अपने काम बनाने के लिए जो मेहनत कर सकते हैं करते हुए नजर आएंगे। काम बनेंगे भी, नए कार्यों का शुभारंभ भी होगा और जबरदस्त सफलता भी प्राप्त होगी। सरकारी क्षेत्रों से भी लाभ हो सकता है। सप्ताह के अंत में इनकम में वृद्धि का योग बनेगा। जो काम आपने किया है, जो मेहनत आपने पहले की हुई है, उसका आपको अब लाभ मिलने का योग बनेगा। तो तुला लगन वालों के लिए यह सप्ताह बहुत ही गोल्डन कहा जा सकता है। बाकी शेष आपकी जन्म कुंडली और आपके जो ग्रह दशा चल रही है उस पर निर्भर करता है। वृश्चिक लगन वृश्चिक राशि। दर्शकों, सप्ताह की जो शुरुआत हो रही है वह खास तौर पर गुप्त तंत्र विद्याओं में रुचि के साथ हो रही है। भाग्य का शायद साथ आपको सप्ताह की शुरुआत में नहीं मिलेगा। आपको अपने ऊपर ध्यान रखना है, अपने ऊपर कॉन्फिडेंस ज्यादा बनाए रखना है तो ही अच्छा होगा। और सप्ताह के मध्य में भाग्य का जो साथ नहीं मिल रहा था वह भाग्य का साथ मिलेगा। बड़े बुजुर्गों का भी आशीर्वाद मिलेगा, उनकी सपोर्ट आपको मिलेगी। पिता से मार्गदर्शन मिलता हुआ नजर आएगा। सप्ताह के अंत में कैरियर में विशेष उन्नति का योग बनेगा, धर्म कर्माधिपति योग बनेगा, जिसके चलते आप जो भी कार्य करेंगे सात्विक वे में कार्य करेंगे, अपने कर्मों को अच्छा करने का प्रयास करेंगे और इसी के साथ आपके करैक्टर में भी इंप्रूवमेंट होगी। आपके कर्म भी बहुत अच्छे होते हुए नजर आएंगे, शुभ कर्म करते हुए नजर आएंगे और उनका शुभ फल ही आपको आगे प्राप्त होगा। धनु लगन धनु राशि के जो जातक हैं, सप्ताह की जो शुरुआत हो रही है वह अपने पार्टनर्स पर ज्यादा ध्यान लगाएंगे। आपका सारा ध्यान जो अविवाहित है विवाह की तरफ लगा रहेगा और जो दाम्पत्य जीवन में उनके सुख को कैसे बढ़ाएं, अपने पार्टनर्स की ऊपर और अपने पार्टनर्स की ओर आपका ध्यान ज्यादा लगा रहेगा। सप्ताह की, हाँ, सप्ताह की शुरुआत में आपके जो इन लॉज हैं उनका इंटरफेरेंस आपके दाम्पत्य जीवन में ज्यादा रहेगा। कई घरों में मैंने देखा है, काफी हमारे पास केसेस ऐसे आते हैं। देखिए, उतना इंटरफेरेंस करिए जितने की जरूरत है। किसी का परिवार बिखर जाता है ज्यादा इन्वॉल्वमेंट करने से, खास तौर से माता पिता। ध्यान रखें, आप अपने बच्चों के दाम्पत्य जीवन में उतना ही हस्तक्षेप करें जितना जरूरी है। चलिए आगे बढ़ते हैं। सप्ताह के मध्य में आपको विपरीत नामक राजयोग के चलते जबरदस्त सफलता देखने को मिल सकती है और खास तौर पर कोई आपको रहस्य से पर्दा उठता हुआ नजर आएगा, जो आपकी उलझन थी वह सुलझ सकती है। गुप्त साधनाओं की तरफ आपका ध्यान झुकाव अधिक लगा रहेगा और सफलता ही प्राप्त करेंगे। विरासत से कुछ प्राप्त होने का योग बनेगा, इन लॉस से कुछ मिलने का योग बनेगा, पार्टनर के धन में वृद्धि का योग बनेगा। सप्ताह के अंत में भाग्य का साथ मिलता हुआ नजर आएगा। कहीं ना कहीं आपको बड़े बुजुर्गों का मार्गदर्शन और आशीर्वाद भी प्राप्त होगा। लंबी दूरी की यात्राएं होने का योग बनेगा। जलीय यात्राएं भी हो सकती हैं जहां पर जल ज्यादा दिखे। चलिए, मकर लगन मकर राशि के जो जातक है, सप्ताह की जो शुरुआत हो रही है वह रोग शत्रुओं को कैसे निपटें उसके साथ हो रही है। पार्टनर शत्रु व्यवहार करते हुए नजर आएंगे, उनके साथ कॉम्प्रोमाइज करने का योग बनेगा। सप्ताह के मध्य में जीवन साथी का फुल सपोर्ट मिलेगा, उनके साथ ही समय व्यतीत करेंगे, उनके साथ ही आपके मतलब रिलेशनशिप अच्छी होंगी। बिजनेस के बढ़ने के योग बनेंगे। सप्ताह के अंत में कहीं ना कहीं गुप्त साधनों की तरफ, रहस्यमयी चीजों की तरफ आपका झुकाव, इंक्लिनेशन ज्यादा बना रहेगा। अपना आपको थोड़ा सा संभाल भी करनी है। कुंभ लगन कुंभ राशि के जो जातक है, सप्ताह की जो शुरुआत हो रही है दर्शकों खास तौर से ज्ञान में वृद्धि के साथ हो रही है। थोड़ी बहुत अड़चन भी आ सकती है, जो खास तौर से जो जातक हायर एजुकेशन करने वाले हैं उनको थोड़ी सी बाधाएं भी देखने को मिल सकती हैं। सप्ताह के मध्य में विपरीत नामक राजयोग का निर्माण होगा, वो भी छठे भाव में। क्या होगा उससे? रोग शत्रु जितने भी हैं सबको निपटाने का प्रयास करना, सब निपट जाएंगे। सप्ताह के अंत में पार्टनर्स के साथ थोड़ा सा कॉम्प्रोमाइज ज्यादा करना पड़ेगा, बिजनेस को लेकर थोड़ा संघर्ष ज्यादा करना पड़ेगा। पार्टनर्स के साथ थोड़ा कॉम्प्रोमाइज करना ही पड़ेगा, उससे आपका या सप्ताह का जो अंत है वह अच्छा होगा। मीन लगन मीन राशि के जो जातक है, सप्ताह की जो शुरुआत है वह घर के सुखों के साथ हो रही है, घर के सुख भोगने के साथ हो रही है। हालांकि मन उच्चाट रहेगा, घर के अंदर सब रहेगा, सब कुछ होगा, सुख होंगे, लेकिन फिर भी मन अस्थिर रहेगा, एक जगह टिक नहीं पाएगा। सप्ताह के मध्य में ज्ञान में वृद्धि होगी, संतान पक्ष मजबूत होगा, जिनके पास संतान नहीं है उन्हें संतान मिलने का योग बनेगा, संतान के सुख में वृद्धि होगी, लव रोमांस में वृद्धि होगी, प्रणय संबंध मजबूत होंगे, अच्छा रहेगा, विवेक भी जागृत होगा। पहले के समय में किए हुए जो शुभ कर्म है उनका फल भी प्राप्त होगा। और सप्ताह के अंत में संघर्ष ज्यादा करना पड़ेगा, रोग शत्रुओं से भी रूबरू होने का योग बनेगा। हरिओम हरिओम हरिओम।